जंगल जमीन में सबका समान अधिकार हो, यही संविधान सबको आज़ादी देता है और यही संविधान चाहता है। लेकिन कुछ लोग हैं जो चाहते हैं कि सबको समान शिक्षा न हो, सबको रोजगार न हो, सबको जल जंगल जमीन का हिस्सेदारी न हो। लेकिन संविधान चाहता है कि सिस्टम में सबकी भागीदारी हो, सबकी भागीदारी सुनिश्चित हो। आज का दिन वो है जो भारत के इतिहास में वर्णित है। जी हाँ, आज 26 नवंबर है और आज ही के दिन भारत का संविधान बनकर तैयार हुआ था। आज ही के दिन इस देश के मूल निवासियों और इस देश में रह रहे लोगों का भविष्य एक आइन में संयोजा गया था। जी हाँ, इस देश में 140 करोड़ लोगों की आबादी है। 2011 की जनगणना के अनुसार आप देखेंगे तो 140 करोड़ लोग इस देश के संविधान के अधीन रहते हैं। जी हाँ, लेकिन आप बीते दिन देखते होंगे जिस तरह से इस देश में संविधान को लेकर जो खतरा बताया जा रहा है वो कौन लोग हैं इस देश में। लेकिन सवाल है कि इस देश के 140 करोड़ लोग संविधान के अधीन हैं, लेकिन फिर भी जो संविधान देश में एकता, अखंडता, भाईचारा सुनिश्चित करता है प्रत्येक व्यक्ति के व्यक्ति का, वो चाहे किसी भी धर्म, जात, मजहब से हो, चाहे वो बौद्ध हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, चाहे किसी भी समाज का, अल्पसंख्यक समाज का हो, किसी भी धर्म का हो, उन सब का हक अधिकार सारा का सारा उनकी हिफाजत करता है। लेकिन सोचिए, संविधान वो दस्तावेज है, वो ग्रंथ है जो इस देश में हजारों हजारों साल से जो बुराइयां चली आ रही थीं उसका एक झटके में अंत कर देता है। लेकिन सवाल है कि 2024 में हम सभी लोग जी रहे हैं, 21वीं शताब्दी चल रही है, लेकिन आज भी कुछ राजनीतिक पार्टियां हैं जो संविधान को लेकर हमेशा एक दूसरे से खतरा। कुछ लोग हैं इस देश में जो संविधान को ख़त्म कर देना चाहते हैं, लेकिन शायद उनको नहीं पता है जो संविधान के रचयिता है, जो इस देश के मूल निवासियों यहाँ रह रहे हैं सारे लोगों का अधिकार सुनिश्चित किया है, उनके पूर्वज और उनके लोग इस देश में अगर बात किया जाए तो इस देश में सबसे ज़्यादा संविधान निर्माता बाबा साहब अंबेडकर और बहुजन समाज इस देश में समय समय पर समाज सुधारक के रूप में बहुजन समाज में जन्मे महापुरुषों चाहे वो कबीर हों, रैदास हों, संत गाडगे जी महाराज हों, साहू, फूले, अंबेडकर, पेरियार जैसे तमाम जो महापुरुष बहुजन समाज में जन्मे और समय समय पर समाज में फैली बुराइयों का सामना किए, लड़ें और इस देश में रह रहे हैं, इस देश के मूल निवासियों, इस देश में जो भी आए, इस देश के निवासी हुए संविधान के अनुसार, उन सबके हक अधिकार के लिए हमेशा से वो इस देश के कुछ ऐसे व्यवस्था को बनाए रखना चाहते थे जो व्यक्तिगत लाभ उठा सकें, चाहे वो सामाजिक हो, चाहे वो राजनीतिक हो, चाहे तमाम जल जंगल जमीन पर कुछ लोग चाहते थे कि व्यक्तिगत वर्चस्व बना रहे, लेकिन समय समय पे तमाम बहुजन समाज में जन्मे महापुरुषों ने उसका खंडन किया, उसका पुरजोर विरोध किया। और संविधान, आज मैं ये बात क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आज ही के दिन 26 नवंबर को ही, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान बनकर तैयार हुआ था। और संविधान का मतलब क्या है? इस देश में संविधान का साफ-साफ मतलब है कि इस देश में भाईचारा बना रहे, बंधुता बना रहे। इस देश में बौद्ध, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन सारे लोग भाईचारा से एक साथ रहें। लेकिन कुछ लोग हैं इस देश में बौद्ध, हिंदू, जैन, फारसी सबको समान शिक्षा, रोजगार और इस देश के जल जंगल जमीन में सबका समान अधिकार हो, यही संविधान सबको आज़ादी देता है और यही संविधान चाहता है। लेकिन कुछ लोग हैं जो चाहते हैं कि सबको समान शिक्षा न हो, सबको रोजगार न हो, सबको जल जंगल जमीन का हिस्सेदारी न हो। लेकिन संविधान चाहता है कि सिस्टम में सबकी भागीदारी हो, सबकी भागीदारी सुनिश्चित हो। संविधान दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। और आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट में ज़रूर बताइए।